हॉलीवुड फिल्मों के मामले में भारतीय दर्शकों की पहली पसंद मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की फिल्मों में पहली बार दिखाई गई मल्टीवर्स की हैरत अंगेज दुनिया अब स्पाइडरमैन की एनिमेशन फिल्म का भी हिस्सा बन गई है। दर्शकों के सबसे चहेते एवेंजर स्पाइडरमैन ने पहले फीचर फिल्मों में अपने चाहने वालों को मल्टीवर्स की अवधारणा से रूबरू कराया और अब एनिमेशन अवतार में वह उन्हें उनकी सैर कराता है। करीब पाँच साल पहले आई animation film Spider-Man into the Spider Verse की sequel Spider Man Across the Spider Verse को अमेरिका से ठीक एक दिन पहले भारत में करीब 1800 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। फिल्म की कहानी के मुताबिक पिछले फिल्म में एक रेडियो एक्टिव मकड़ी के काटने के चलते पहला अश्वेत स्पाइडरमैन बना माइल्स मोरालेस अब पूरी तरह अपने किरदार में आ चुका है। वह अक्सर लोगों को मुसीबत से बचाता है, लेकिन उसे अपने दोस्तों की कमी खलती है। एक दिन उसकी टक्कर एक अजीब विलन स्पॉट से होती है, जिसका उससे पुराना नाता है। एक दिन माइल्स की पुरानी साथी ग्वेन लौट आती है। वह माइल्स को बताती है कि वह दूसरे मल्टीवर्स से आई है और अब दुनिया को बचाने वाले एक इलीट फोर्स का हिस्सा है। उसके पास एक ऐसी डिवाइस है जिसकी मदद से वह अलग अलग मल्टीवर्स में बिना किसी दिक्कत के जा सकती है। स्पॉट से निपटने के लिए माइल्स और ग्वेन दूसरे मल्टीवर्स में पहुंच जाते हैं, जहां उनकी मुलाकात मुंबई के रहने वाले इंडियन स्पाइडरमैन पवित्र प्रभाकर से होती है। उस दुनिया में लोगों की मदद करने के दौरान माइल्स कुछ ऐसा कर देता है कि उसे स्पाइडरमैन मुख्यालय तलब किया जाता है, जहां उसे कुछ ऐसी सच्चाइयां पता चलती है कि तमाम दूसरे मल्टीवर्स के स्पाइडरमैन उसके खिलाफ हो जाते हैं। ऐसे में माइल्स का मुकाबला दूसरे दुनिया के स्पाइडरमैन की सेना से होती है। इस लड़ाई का अंजाम जानने के लिए आपको सिनेमा घरों में जाना पड़ेगा। फिल्म के अंत में पहले से घोषित इसकी अगली सीक्वल्स यानी कि इसके अगले पार्ट की गुंजाइश छोड़ी गई है। एक बच्चे के हादसे के चलते स्पाइडरमैन बनने और फिर उसकी जिम्मेदारियों को पूरे दमखम से निभाने की यह कहानी बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आएगी। एक बच्चे के माध्यम से अपनी कहानी आगे बढ़ाने वाली इस फिल्म में जोरदार एक्शन है तो वहीं इमोशन भी भरपूर है, साथ ही कॉमेडी का भी तड़का है। फिल्म की सबसे बड़ी खूबी इसकी शुरू से अंत तक दर्शकों को बांधे रखने वाली कहानी है, जो कि आपको रोमांचित कर देती है। खासकर फिल्म का क्लाइमेक्स काफ़ी जोरदार है। फिल्म के हिंदी वर्जन में इंडियन स्पाइडरमैन पवित्र प्रभाकर को क्रिकेटर Shubman Gill ने आवाज़ दी है, जिस पर सिनेमा घरों में बैठे दर्शक रोमांचित हो जाते हैं। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग Spider Man Across The Spider Verse movie को आप लोग देखे या फिर नहीं देखे, और अगर देखे तो आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा।